तो भाइयों आज हमारे पास Mahindra Bolero Neo का N10 मॉडल। तो आज की इस वीडियो में हम इस कार के बारे में बात करने वाले हैं एंड इस कार के प्राइस के बारे में बात करेंगे, इस कार के फीचर्स के बारे में बात करेंगे, इंटीरियर एक्सटीरियर लुक्स के बारे में बात करेंगे। अभी गाइस ये कार थोड़ी जो है डिफरेंट डिफरेंट सी लग रही होगी क्योंकि यहाँ पर आप कुछ यहाँ पर आपको एक्सेसरीज भी देखने को मिल जाती है। ये बेसिकली टॉप मॉडल आप देख रहे हैं अभी राइट now. तो अब इसके जो है प्राइस में थोड़े बहुत चेंजेस किए गए हैं। तो इसके स्टार्टिंग प्राइस जो है वो 9.94 लाख रुपीस एक्स शोरूम प्राइस से रखे गए हैं एंड इसका टॉप मॉडल जाता है 12.15 लाख रुपीस एक्स शोरूम प्राइस पर। एंड इस पर्टिकुलर मॉडल के अंदर थोड़ी बहुत एक्सेसरीज भी लगाई गई हैं जो कि आपको बारी बारी से अभी दिखाता हूँ।
एंड ये कार इस प्राइस रेंज पर आने वाली सबसे बड़ी गाड़ियों में से एक है, जो कि साइज में तो काफ़ी बड़ी रहने वाली ही है। एंड ये कार जो है असल में प्रॉपर एसयूवी रहने वाली है, not just in terms of look but इस कार का इंजन भी काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। इस कार के अंदर हमें मिलता है 1.5 लीटर का एम हॉक डीजल इंजन, जो कि पावर जनरेट करता है 100 bhp की एंड टॉर्क जनरेट करता है 260 एनएम का। कार रेयर व्हील ड्राइव रहने वाली है एंड इस कार के अंदर हमें 5 स्पीड गियर बॉक्स का मैनुअल ट्रांसमिशन मिल जाता है। बाकी आइडल स्टार्ट स्टॉप का फंक्शन भी मिल जाता है। बाकी इस कार की लंबाई चौड़ाई भी काफी बढ़िया रहने वाली है। नंबर्स के अकॉर्डिंग इस कार की लंबाई है 3995 mm की एंड 1795 mm की इसकी विड्थ रहने वाली है। हाइट है कार की 1817 mm की। बाकी इस कार का व्हील बेस भी अच्छा खासा मिल जाता है, जिसकी वजह से अंदर की साइड अच्छा खासा स्पेस तो मिलता ही है। तो 2680 mm का इसका व्हील बेस रहने वाला है। बाकी बात करूं इस कार की ग्राउंड क्लियरेंस की, तो 180 mm की इसकी ग्राउंड क्लियरेंस रहने वाली है। एंड कार का डिपार्चर एंगल भी काफी बढ़िया रहने वाला है एंड अप्रोच एंगल भी कार का काफी अच्छा रहने वाला है, जिसकी वजह से कार कहीं भी फंसती नहीं है और इंडियन रोड्स के लिए ये कार एकदम परफेक्ट है।
बाकी गाइस अभी मेनली बात कर लेते हैं कार के ओवरऑल फ्रंट लुक के बारे में। तो यहाँ पर आपको एलईडी डीआरएल्स मिल जाती हैं इस मॉडल के अंदर, टॉप मॉडल के अंदर ही सिर्फ हेलोजन में इंडिकेटर्स हैं, पार्किंग लैंप मिल जाते हैं, हेडलैम्प भी आपको हेलोजन में मिलते हैं। बाकी ये क्रोम गार्निशिंग के साथ फ्रंट ग्रिल मिल जाती है, न्यू वाला महिंद्रा का लोगो मिल जाता है, ब्लैक आउट इसकी फ्रंट ग्रिल रहने वाली है। एंड यहाँ पर आपको फॉग लैंप मिल जाते हैं इस मॉडल के अंदर। एंड यहाँ पर एबीएस प्लेट जो है वो एड ऑन कर दी गई है सिल्वर कलर की स्किड प्लेट के साथ, जो कि इस कार के फ्रंट लुक को और भी ज्यादा अग्रेसिव बनाती है। बाकी ओवरऑल फ्रंट से देखने में कार कुछ इस तरीके की लगने वाली है, प्रॉपर बॉक्सी प्रॉपर एसयूवी वाला डिजाइन है।
अभी बात कर लेते हैं कार के साइड लुक के बारे में। तो साइड से देखने में भी कार काफी ज्यादा बॉक्सी डिजाइन वाली ही रहने वाली है। यहाँ पर आपको ब्लैक कलर की क्लैडिंग्स मिल जाती है, आर फिफ्टीन इंचेस के एलॉय व्हील मिल जाते हैं। साइज थोड़ा छोटा है बट यहाँ पर डिस्क ब्रेक मिल जाता है, front side and rear side आपको ड्रम ब्रेक मिल जाते हैं। बाकी ये मैट ब्लैक कलर की क्लैडिंग्स मिल जाती हैं इसी के अंदर ही, जो कि दिखने में काफी कूल लग रही है। बाकी ये साइड में एक पट्टी से मिल जाती है बॉडी मोल्डिंग टाइप ही एंड साइड स्टेप मिल जाता है, इसके ऊपर आप पैर रख के इजीली स्टेप इनसाइड हो सकते हैं। फेंडर पर आपको इंडिकेटर मिलता है, यहाँ पर ओ आर एम पर कोई किसी भी मॉडल में इंडिकेटर नहीं मिलता है। बाकी इस कार का व्हील बेस काफी अच्छा खासा है जैसे कि मैंने आपको बताया, एंड ग्राउंड क्लियरेंस भी डिसेंट इनफ मिल जाती है, हाइट भी अच्छी खासी है गाड़ी की। साइड मिरर ओ आर वी एम्स यहाँ पर जो है बॉडी कलर में रहने वाले हैं, कंप्लीटली इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल मिल जाते हैं बट ऑटो फोल्डिंग के फंक्शन के साथ नहीं है। यहाँ से आप इस वाले डायल के थ्रू आप इलेक्ट्रिकल एडजस्ट कर सकते हैं इसे। बाकी अभी इंटीरियर के बारे में ही बात करूंगा, अभी पहले इसके बाहर के साइड देख लेते हैं। तो और भी यहाँ पर व्हाइट कलर की मतलब बॉडी कलर में ही देखने को मिल जाते हैं। एंड यहाँ पर जो रेन वाइजर है ये एक एक्सेसरीज का पार्ट है और पिलर्स यहाँ पर ब्लैकड आउट मिल जाते हैं और डोर हैंडल्स भी यहाँ पर ब्लैकड आउट ही रहने वाले हैं। बाकी ये ब्लैक कलर की पट्टी पीछे तक फॉलो होते देखने को मिल जाती है, जो कि इस कार के लुक को और भी ज़्यादा एनहेंस कर रही है। ऊपर की साइड को रूफ रेल्स वगैरह तो इस मॉडल में आते ही नहीं है, बट आप एक्सेसरीज में लगवा सकते हैं स्कॉर्पियो वाले रूफ रेल्स। एंड ऊपर की साइड सिंपल वाला एंटीना मिल जाता है। बाकी रेयर की साइड आते हैं तो यहाँ पर आपको बड़ा वाला महिंद्रा का लोगो मिल जाता है, बोलेरो नियो की बैजिंग मिल जाती है एंड ये ब्लैक कलर का कवर रहने वाला है डोर हैंडल एंड दो पार्किंग सेंसर रहने वाला है, रिवर्स पार्किंग कैमरा भी यहाँ पर मिल जाता है जो कि अगेन एक्सेसरीज वाला है। एंड यहाँ पर एक्सेसरीज का पार्ट में इसका क्रैश गार्ड लगा दिया गया है रेयर वाला एंड एन टेन की बैजिंग मिल जाती है and high mount stop lamp मिल जाता है। यहाँ पर वाइपर वॉशर एंड डिफॉगर आपको प्रॉपर मिल जाते हैं एंड ऊपर की साइड एक छोटा सा स्पॉइलर भी दिया हुआ है। And overall rear look car के कुछ तरीके के निकल कर आते हैं। तो पीछे की साइड से भी एकदम बॉक्सी एंड ऊंची ऊंची वाली फील आने वाली है गाड़ी के अंदर। एंड पीछे का डोर देखेंगे तो यहाँ पर आप अपने बंदे वगैरह बिठा सकते हैं, दो बंदे भी आ जाएंगे। बाकी 380 लीटर के समथिंग जो है इसका बूट स्पेस रहने वाला है और बैठने के लिए सीट दी गई है एंड इनको फोल्ड करके आप इजीली बूट स्पेस को एक्सेस कर सकते हैं। एंड उसके बाद यहाँ पर आपके 3 से 4 बैग इजीली आ जाएंगे एंड छोटे बैग होंगे तो और 5-6 भी आ जाएंगे। और ये सीट के अंदर ये ऊपर की साइड पॉकेट भी दी गई है। पीछे बैठने वाला शायद कंफर्टेबल ना हो बट यहाँ पर आप बूट स्पेस की तरह यूज कर सकते हैं एंड अब कोई बच्चा बैठना चाहे तो वो भी बैठ सकता है इजीली। और पीछे की साइड में ऊपर की साइड ये लैंप मिल जाता है एंड हैंडल्स वगैरह दिए गए हैं बस। बाकी कुछ इस टाइप का है इसका पीछे की साइड का रेयर स्पेस। एंड अभी चलते हैं इसके इंटीरियर की साइड एंड बात करेंगे इस कार के इंटीरियर एंड अदर फीचर्स के बारे में। तो ब्लैक कलर का डोर हैंडल मिल जाता है और डोर ये ब्राउन फिनिशिंग के साथ दिया गया है, सिल्वर की फिनिशिंग में मिल जाती है। कंप्लीटली हार्ड प्लास्टिक मटीरियल ही रहने वाला है। यहाँ पर बॉटल होल्डर, मैगजीन होल्डर मिल जाता है, स्पीकर की प्लेसिंग मिल जाती है, प्रॉपर हैंडल वगैरह दिए गए हैं सिल्वर की फिनिशिंग के साथ। बाकी साइड स्टेप तो मिलता ही है एंड अंदर की साइड जो मैट वगैरह देख रहे हैं आप, यहाँ ये एक्सेसरीज का पार्ट रहने वाली है, जेन्युइन एक्सेसरीज महिंद्रा की तरफ से। बाकी यहाँ पर जो सीट है वो फैब्रिक में मिलती है, ऑफकोर्स यहाँ पर कोई एक्सेसरीज का पार्ट आप लगवा सकते हैं, लेदरेट सीट अपॉस्ट्रोफी में भी मिल जाती है। बाकी अभी अंदर बैठेंगे एंड सीट की कुशनिंग जो है वो काफ़ी सही लगी मुझे इस प्राइस रेंज के हिसाब से। और शुरुआत करेंगे यहाँ से राइट साइड से, तो यहाँ पर आपको इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल ओ आर वी एम के कंट्रोल मिल जाते हैं, हेडलैम्प लेवलर मिल जाता है, इकोनॉमी मोड मिल जाता है, डिफॉगर को ऑन करने का बटन है एंड यहाँ से ई एस एस मोड मिल जाता है। बाकी ये बचा हुआ तामझाम जो है इधर लगाया जाता है, ये फ्यूज़ वगैरह का तामझाम है एंड कोई स्पेस वगैरह नहीं है इधर की साइड। तो अभी डोर को कर लेते हैं बंद एंड बात करेंगे इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में। पहले इसकी चाबी ऑन करके दिखा देता हूँ। तो एक बार चाबी देख लीजिएगा इसकी। तो चाबी कुछ टाइप की मिलती है, फ्लिप की सेटअप रहने वाला है यहाँ पर, कीलेस एंट्री इसके अंदर नहीं मिलती है, engine push start stop button. चाबी लगा के ही आपको इस कार को एक्सेस करना होगा। इस कार का इग्निशन को ऑन करते हैं अभी। तो कुछ इस टाइप का इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है। डिजिटल प्लस एनालॉग में पीछे की साइड ये स्क्रीन मिल जाती है। एनालॉग में ही हमें स्पीडोमीटर एंड टैकोमीटर मिल, मिल जाता है। 180 की टॉप स्पीड के साथ स्पीडोमीटर रहने वाला है, 120 तक ही तो ये चली जाती है वैसे। और यहाँ पर ये सिंपल सा ही टैकोमीटर मिल जाता है। बाकी जो एम आई डी है बीच की, आप इन बटन के थ्रू उसे कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ से काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन वगैरह भी शो हो जाती है, माइलेज की, And trip A, trip B and T P M S की इन्फॉर्मेशन भी शो हो जाती है। कार के अंदर में टायर प्रेशरिंग मॉनिटरिंग सिस्टम भी दिखा देगा एंड ये काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट रहने वाला है और ये फीचर हमें स्कॉर्पियो तक में नहीं मिलता बट इसके अंदर मिल जाता है। और सभी टाइप की वार्निंग्स वगैरह भी यहीं पर ही शो हो जाती हैं और सभी टाइप की बेसिक इन्फॉर्मेशन भी यहीं पर ही आ जाती है। बाकी इधर की साइड आपको स्टीयरिंग व्हील माउंट सभी कंट्रोल मिल जाते हैं जो कि मीडिया कंट्रोल वगैरह सब हैं। एंड यहाँ पर स्टीयरिंग व्हील जो है राउंड शेप में ही मिलता है सिल्वर की फिनिशिंग के साथ ही। एंड ये सिंपल वाला ही जो है रहने वाला है स्टीयरिंग व्हील, कोई भी लेदर रैप्ड वगैरह यहाँ पर नहीं रहने वाला है। एक्सेसरीज में इसका कवर आ जाएगा एंड यहाँ पर आपको volume up and down and call cut and receive के बटन मिल जाते हैं, म्यूट का बटन मिल जाता है यहीं पर ही, जिसके थ्रू आप इंफोटेनमेंट स्क्रीन को कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको क्रूज कंट्रोल भी मिल जाता है, यहाँ से आप सेट एंड रीसेट कर सकते हैं। तो ये फीचर ऐसी गाड़ी के लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है एंड लॉन्ग रूट पर भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। अभी मेनली बात कर लेते हैं कार के इंफोटेनमेंट सिस्टम के बारे में। तो यहाँ पर जो है ये स्मार्ट इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है जो कि 6.7 इंचेस का रहने वाला है इसका साइज एंड ये काफ़ी बेसिक सा ही रहने वाला है। Android Auto and Apple CarPlay यहाँ पर नहीं मिलता है। Bluetooth connectivity feature and USB वगैरह से आप कनेक्ट कर सकते हैं। एंड कार के अंदर मिल जाते हैं छह स्पीकर जिनकी क्वालिटी भी काफ़ी ठीक सी रहने वाली है। ये कैनवुड कंपनी की कोलेब्रेशन के साथ जो है बनाया गया है। बाकी डिजिटल टाइम वगैरह सभी कुछ शो कर देगा। एंड नीचे की साइड जो यूएसबी सॉकेट मिल जाता है, यहाँ से आप फोन कनेक्ट कर सकते हैं। एंड इधर की साइड आपको एसी मिल जाता है जो कि मैनुअल में रहने वाला है। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल इस मॉडल में नहीं मिलता है, इवन बोलेरो के किसी भी मॉडल में नहीं मिलता है। यहाँ से आप एसी को कंट्रोल कर सकते हैं, एयर फ्लो वगैरह को यहीं से ही सेट हो जाएंगे सब कुछ। बाकी ये USB socket and AUX socket and power socket मिल जाता है 12 वोल्ट का। अगर आपके फ़ोन में AUX port है तो यहाँ से आप लीड को लगा के अपने फ़ोन को कनेक्ट कर सकते हैं। बाकी ये स्पेस वगैरह मिल जाता है, 5 स्पीड गियर बॉक्स का मैनुअल ट्रांसमिशन मिल जाता है, ऑटोमेटिक के अंदर ये नहीं आती है। एसी वेंट्स आपको ऊपर की साइड मिलते हैं विद सिल्वर की फिनिशिंग के साथ। ये ब्लैक एंड ब्राउन फिनिशिंग के साथ इसका डैशबोर्ड लेआउट रहने वाला है। कंप्लीटली हार्ड प्लास्टिक में ही ये रहने वाला है। ग्लव बॉक्स आपको सिंपल सा नॉर्मल स्पेस के साथ मिल जाता है और कुछ इस तरीके का इसका लेआउट निकल कर आता है जब आप अंदर बैठेंगे। एंड इधर की साइड आपको पावर विंडो कंट्रोल्स मिल जाते हैं जो कि आपको डोर पर ना मिलके यहाँ पर मिलते हैं। ऑल फोर पावर विंडो मिल जाती हैं इस मॉडल के अंदर जो कि काफ़ी परफेक्टली काम करती हैं। एंड यहीं पर ही आपको छोटे मोटे स्पेस मिल जाते हैं। एंड यहाँ पर आपको तीन कप होल्डर्स मिल जाते हैं। बाकी सीट्स की क्वालिटी तो काफ़ी बढ़िया है ही। एंड यहाँ पर एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाती है। एंड I R V M हमें मैनुअल एडजस्टमेंट के साथ मिल जाता है। ऊपर की साइड ये हेलोजन में लैंप मिल जाता है एंड ये माइक की प्लेसिंग हो गई। और पैसेंजर साइड फ्रंट शेड के ऊपर आपको मिरर मिल जाता है, लैंप वगैरह यहाँ पर नहीं है, बस मिरर मिल जाता है। एंड यहाँ पर आपको टिकट होल्डर मिल जाता है, कोई भी मिरर एंड लैंप यहाँ पर नहीं है। तो ओवरऑल फ्रंट साइड से तो कुछ टाइप की ही लगने वाली है। अभी बात कर लेते हैं कार के रेयर साइड के कंफर्ट के बारे में। तो पीछे की साइड का डोर भी सिंपल सा ही रहने वाला है। यहाँ पर भी आपको पावर विंडो कंट्रोल्स मिल जाते हैं। एंड यहाँ पर आपको हार्ड प्लास्टिक मटेरियल मिल जाता है, सिल्वर की फिनिशिंग के साथ डोर हैंडल्स मिल जाते हैं, बॉटल होल्डर वगैरह प्रॉपर मिल जाते हैं। स्टेप के ऊपर पैर रख के आप इजीली इनसाइड हो सकते हैं। बाकी ये कवर मिल जाता है, ये दो हज़ार रुपये का कवर मिल जाता है, इसके ऊपर आप लगा सकते हैं। जर्मन एक्सेसरीज का पार्ट है महिंद्रा की तरफ से।
बाकी पीछे की साइड बैठते हैं तो यहाँ पर भी आपको फैब्रिक सीट अपॉस्ट्रोफी देखने को मिल जाती है। अंडर थाई सपोर्ट काफ़ी अच्छा खासा बच जाता है। बाकी बैठने में भी काफ़ी कंफर्टेबल फील हो रही है सीट। एंड आगे की साइड जो है आर्म रेस्ट भी मिल जाती है, जो कि मुझे आगे से छूट गई थी। एंड पीछे की साइड भी आर्म रेस्ट जो है यहाँ पर मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर है। बाकी यहाँ पर under thigh support and head room यहाँ पर काफ़ी सारा बच रहा है। एंड नी रूम भी अच्छा खासा बच रहा है मेरी हाइट के हिसाब से। तीन बंदे आराम से पीछे आ जाएंगे एंड चौथा भी बैठाना चाहे तो छोटे मोटे आ जाएंगे। बाकी पीछे की साइड आपको टॉप मॉडल के अंदर भी एक चीज़ जरूर मिसिंग होने वाली है, वो है कार के रेयर एसी वेंट। पीछे की साइड कोई भी एसी वेंट वगैरह यहाँ पर नहीं दिए गए हैं, जैसे कि स्कॉर्पियो में मिलते थे, शायद अगर यहाँ पर भी आ जाते तो ज़्यादा बेटर होता। बाकी सेकंड रो कंफर्ट तो इसका काफ़ी डिसेंट सा ही मिल जाता है। तो भाइयों अगर आप भी कोई कार देख रहे हैं 10 से 11 लाख के बजट में तो ये कार आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकती है। इससे ऊपर एक और मॉडल आता है जो कि है एन टेन ऑप्शनल मॉडल। उसके अंदर आपको और थोड़े से एडवांस फीचर जो है मिल जाते हैं, बट ये मॉडल भी काफ़ी अच्छा रहने वाला है and value for money variant आपके लिए रहने वाला है। कार के अंदर हमें सभी बेसिक फीचर्स तो मिल ही जाते हैं एंड अच्छे खासे बोल्डर लुक्स मिल जाते हैं एंड एक असली एसयूवी वाला स्टांस मिल जाता है, रोड प्रेजेंस मिल जाती है। बाकी गाइस अगर आप इस कार को लेने के बारे में सोच रहे हैं या फिर आपका कोई भी फ्रेंड इस कार को लेने के बारे में सोच रहा है तो उसके साथ ये वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा। एंड बोलेरो नियो आपको कैसी लगती है मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी गाइस ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं लाता रहता हूँ, तो मेक श्योर आप चैनल से कनेक्टेड रहिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। तो मिलते हैं अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।